Hello friends, welcome you all my YouTube channel Automech Engineer. Automech Engineer channel पर आप सभी का मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो आज मैं लेकर आया हूं ट्वेंटी जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके लेक्चरर एग्ज़ाम के लिए, असिस्टेंट इंजीनियर एग्ज़ाम के लिए। तो आप सभी को पता ही होगा कि जो लेक्चरर एग्ज़ाम होने वाले हैं इनकी जो एग्ज़ामिनेशन डेट है वो आ चुकी है। असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की एग्ज़ामिनेशन डेट भी आ चुकी है, तो और एच एस की एग्ज़ामिनेशन डेट भी आ चुकी है, बारह सितंबर को होने वाले हैं एग्ज़ाम, ठीक है। और जितने भी अपकमिंग एग्ज़ाम है जो कंडक्ट करवाते हैं Himachal Pradesh public service commission Shimla, तो उन सभी के लिए ये जो ट्वेंटी क्वेश्चन है मोस्ट इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को ध्यान से और अंत तक ज़रूर देखिएगा। ये पार्ट आठ रहेगा, सात पार्ट मैंने अपलोड कर दिए गए हैं और प्लेलिस्ट भी उनकी बन चुकी है, तो आप जा सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर और उन सभी को आप एक साथ देख सकते हैं। काफ़ी बेनिफिट मिलेगा आपको और एक तरह से उनको आप रिवीजन के तौर पे लीजिएगा तो काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, question number one, around which year did Chail cricket stadium now in Solan district of Himachal Pradesh come into existence. ठीक है, चाइल क्रिकेट स्टेडियम जो कि सोलन ज़िले में है किस वर्ष के आसपास अस्तित्व में आया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ तिरानवे ए डी में ये अस्तित्व में आया, ठीक है। और इसको बनवाया किसने था, ठीक है, तो इससे तो इसको बनवाया था भूपेंद्र सिंह ने। किसने बनाया था? भूपेंद्र सिंह ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है, ठीक है। इस क्वेश्चन से आपने जो चाइल्ड क्रिकेट स्टेडियम ये कहाँ पर है, ये है सोलन डिस्ट्रिक्ट में, और कब बना था? अठारह सौ तिरानवे में। ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आगे जाके किसी न किसी एग्जाम में ये ज़रूर पूछे जाएंगे। हो सकता है जो भी आने वाले एग्ज़ाम है इसमें पूछा जा सकता है। और ये जो भूपेंद्र सिंह है ये महाराजा थे, कहाँ के थे ये महाराजा? ये थे पटियाला के महाराजा, ठीक है, याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, Which leader of Lahaul led a deputation to Atal Bihari Vajpayee seeking connectivity of the region with rest state? तो लाहौल के किस नेता ने अटल बिहारी वाजपेयी के प्रतिनियुक्ति का नेतृत्व किया और लाहौल क्षेत्र को राज्य के बाकी हिस्सों से जोड़ने की मांग की? तो किसने की थी? तो ये थे टशी दावा, ठीक है। इनको एक दूसरे नाम से भी जाना जाता था, तो इनका दूसरा नाम क्या था ये भी इम्पोर्टेंट है, अगर ये नाम ना दिया जाए तो ये नाम आपको ज़रूर देखने को मिल सकता है, अर्जुन गोपाल, ठीक है।
तो जब क्या हुआ था उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब वाजपेयी प्रधानमंत्री थे, तब जो ये टशी दावा है उर्फ अर्जुन गोपाल, ये प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी से मिलने दिल्ली गए और अपने ट्राइबल्स एरिया की प्रॉब्लम बताई। फिर 2000 में अटल बिहारी वाजपेयी लाहौल स्पीति आए और उन्होंने अनाउंसमेंट किया रोहतांग टनल को बनाने की, जिससे लाहौल के साथ बाकी डिस्ट्रिक्ट की भी कनेक्टिविटी बनी रहे। जब बर्फ़बारी होती है ना वहाँ पर तो रोड बंद हो जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में 2000 में रोहतांग टनल की बनाने के आदेश दिए, ठीक है। और पिछले साल को इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया, ठीक है। पिछले साल को किया गया था तीन अक्टूबर 2020 को, आपने याद रखना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। Around 2013 AD two sanctuaries were merged with the Great Himalayan National Park of Kullu district. One of them was Tirthan, which was the other. तो 2013 ईस्वी के आसपास दो अभ्यारण्यों को कुल्लू जिले के ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क में मिला दिया गया। उनमें से एक तीर्थन था, तो दूसरा कौन था? तो दूसरा था उनमें से सैंज। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर एक टर्म आई है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, ठीक है। और ये जो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है ये कहाँ पर है? यह है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो इसकी इस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी? तो इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई थी 1984 में और इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा भी दिया गया था। तो वो कब दिया गया था? तो वो दिया गया था 2014 में, ठीक है। तो अभी आपको ये भी पता होना चाहिए हिमाचल प्रदेश में कुल कितने नेशनल पार्क हैं, तो कुल है पाँच नेशनल पार्क, ठीक है। मैंने अपनी वीडियो में आपको बताए हैं, तो अगर आपको याद है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर आप बता सकते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, to which region of Sirmaur district of Himachal Pradesh does Ritu Negi, who was member of Indian women kabaddi team which won silver medal at the 2018 Asian game belong, ठीक है। तो सिरमौर डिस्ट्रिक्ट की, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के सिरमौर डिस्ट्रिक्ट की जो रितु नेगी है, ठीक है, ये मेंबर रही है इंडियन वुमेन कबड्डी टीम की, ठीक है, जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता 2018 के एशियन गेम्स। तो ये कहाँ से बिलोंग करती है? हिमाचल प्रदेश के किस जगह से बिलोंग करती है? इन ऑप्शन में से आपको बताना है, तो शायद आपको पता होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शिलाई, ठीक है, शिलाई इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है question number five, according to 2011 census which district of Himachal Pradesh had the lowest male work participation rate, ठीक है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे कम पुरुष कार्य भागीदारी दर थी? तो पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, जो ये work male work participation rate है, ये डिपेंड करता है सेक्स रेशो के ऊपर, ठीक है। किसके ऊपर डिपेंड करता है? सेक्स रेशो के ऊपर डिपेंड करता है। और जो सेक्स रेशो जिसका ज़्यादा होगा वहाँ की जो मेल पार्टिसिपेशन रेट है वो कम रहती है, ठीक है। तो अब आपको, अगर आपको पता है कि जो सेक्स रेशो किस डिस्ट्रिक्ट का ज़्यादा है तो आप इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं। तो सेक्स रेशो ज़्यादा है हमीरपुर का, ठीक है, कितना है? एक हज़ार छियानवे, ठीक है। तो जब इनका ज़्यादा है तो ऑब्वियसली बात है जो lowest male work participation rate है वो किस डिस्ट्रिक्ट का रहेगा? वो रहेगा हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का। याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, what allowance was given to the official of Chamba in the olden times when they proceed on duty to the Pangi region. ठीक है, चंबा के अधिकारियों को पुराने समय में क्या भत्ता दिया जाता था जब वे पांगी क्षेत्र में ड्यूटी पर जाते थे? ठीक है, तो इस क्वेश्चन का ये मतलब है। तो उस टाइम उनको दिया जाता था फनरल अलाउंस। क्वेश्चन नंबर बीस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फनरल अलाउंस। ठीक है, फनरल अलाउंस क्या होता है? ये होता है अंतिम संस्कार भत्ता। ठीक है, अगर मान लो किसी की मृत्यु हो जाती थी तो उन्हें अंतिम संस्कार भत्ता भी वहाँ पर दिया जाता था। ठीक है, तो एक ये अलाउंस इनको दिया जाता था। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन है, there are two Jersey cattles breeding farms in Mandi district of Himachal Pradesh, one is at Karsog, where is the other. ठीक है, तो मंडी डिस्ट्रिक्ट में two Jersey cattle breeding farm है, एक तो है करसोग में, दूसरी कहाँ पर है? तो दूसरी है कमांड में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, कमांड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट में पूछा गया है which one of the following painting is by Nicholas Roerich. ठीक है, तो इन ऑप्शन में से निकोलस रोरिच की कौन सी पेंटिंग है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number A, drops of life. ठीक है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, to which unit of army did lieutenant colonel Kaman Singh Indoria who got Mahavir Chakra in 1948 belong. ठीक है, जो लेफ्टिनेंट कर्नल कमान सिंह इंदौरिया है तो ये किस यूनिट ऑफ आर्मी से बिलोंग करते थे? ठीक है, जिन्हें महावीर चक्र दिया गया था 1948 में, तो ये बिलोंग करते थे गढ़वाल राइफल से। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। Which is the birth place of doctor Yashwant Singh Parmar the maker of Himachal Pradesh. ठीक है, जो हिमाचल प्रदेश के निर्माता है यशवंत सिंह परमार, ठीक है, इनका जो बर्थ प्लेस है वो कहाँ पर है, इन ऑप्शन में से आपने बताना है। तो I think ये भी सभी को आता होगा, काफ़ी टाइम से ये क्वेश्चन रिपीट होता जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बगथान, ठीक है, ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में पड़ता है, याद रखना आपने। तो ये थे दस क्वेश्चन हिमाचल प्रदेश जीके के। आगे बात करते हैं नेशनल और इंटरनेशनल क्वेश्चंस की, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, at which place in Gujarat a nearly 182 metre tall statue of Sardar Patel is proposed to be built. हालांकि अब तो बन के तैयार हो चुकी है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक सौ बयासी मीटर लंबी जो स्टैचू है वो बना है साधु बेट पर, ठीक है, Sadhu Bet near Vadodara. Option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आगे है question number twelve, which was the first film to be shoot at R K studio Bombay now called Bombay, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आग। आग फिल्म जो है, ठीक है, तो ये आर के स्टूडियो में मतलब पहली फिल्म थी जो शूट की गई, ठीक है, याद रखना। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, which Indian economist coined the term Hindu rate of growth, ठीक है, तो Indian economist coined term Hindu rate of growth वो कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजकृष्णा, ठीक है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की, what name was given to India's orbiter mission launched in 2013। ये भी सभी को पता होगा। तो जो 2013 में, ठीक है, एक ऑर्बिटर मिशन लॉन्च किया गया, ठीक है, उसका नेम क्या था? तो उसका नेम था मंगलयान, ठीक है, क्या नाम था? मंगलयान, याद रखना। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की, who was the first women जज of Supreme Court of India. तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की पहली महिला जज कौन थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number D, Fatima Beevi, ये भी सभी को पता होगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की, which state did, ये पूरा नाम है, ठीक है, McCain represent in the U S Senate, ठीक है, which state did McCain represent in the United States Senate, ठीक है, तो किस राज्य से रिप्रेजेंट किया था मैकेन ने अपनी जो सीट है, तो ये की थी एरिजोना से, ठीक है, एरिजोना से। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की, in which of the following places is Rumtek monastery, ठीक है, तो इन ऑप्शन में से किस प्लेस पर रूमटेक मोनेस्ट्री है, तो ये भी I think सभी को पता होगी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सिक्किम। सिक्किम की जो राजधानी है वो कहाँ है? गंगटोक, याद रखना। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की, when did V S Naipaul get Nobel prize? तो जो नो, जो वी एस नायपाल है तो इन्हें नोबेल प्राइज़ कब दिया गया था? तो ये दिया गया था 2001 में। कब दिया गया था? 2001 में। किसमें दिया गया था इनको? लिटरेचर के लिए दिया गया था इनको, ठीक है, याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की, which disease does pink ribbon signifies? ठीक है, which disease does pink ribbon signify signify, ठीक है, तो जो पिंक रिबन है तो ये क्या सिग्निफाई, ये कौन सा रोग सिग्निफाई करता है? तो ये करता है ब्रेस्ट कैंसर, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं अंतिम क्वेश्चन की, question number 20, which country is called the land of thousand lake? ठीक है, तो लैंड ऑफ थाउजेंड लेक की कंट्री किसे कहते हैं? तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और सभी को आता होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, फिनलैंड को कहते हैं, ठीक है, फिनलैंड को कहते हैं लैंड ऑफ थाउजेंड्स लेक, ठीक है। तो ये थे 20 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, तो जो ये आगे आने वाले एग्ज़ाम में आपसे ज़रूर पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, पसंद आई, तो आप मेरी वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं मेरी वीडियो को, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं next twenty most important questions के साथ नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो तब तक के लिए धन्यवाद।